हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं class 10th mathematics का चैप्टर trigonometry. तो trigonometry पढ़ने से पहले ये समझना होगा कि trigonometry कितना इंपॉर्टेंट है आपके चैप्टर में ये दिया हुआ है। इसका वेटेज बहुत ज़्यादा है और ये class 10th का काफ़ी लेंदी चैप्टर में से एक है। और trigonometry कई पार्ट्स में डिवाइडेड है, तो इसलिए हम एक एक करके पढ़ेंगे trigonometry को। तो trigonometry का इंट्रोडक्शन हम देने जा रहे हैं। Trigonometry क्या होता है और trigonometry से हम क्या-क्या सीखते हैं, तो हम समझते हैं यहाँ से trigonometry से कि trigonometry में जो वर्ड है आप देख रहे हो ऊपर trigonometry लिखा हुआ है, उसमें ट्रिग्नो का मतलब होता है ये यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये ट्रिग्नो, ट्रिग्नो का मतलब होता है ट्रायंगल, यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। और मेट्री का मतलब होता है मेजर, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं। तो trigonometry का मतलब होता है triangle and measures, triangle and its measures, मतलब ट्रायंगल के अंदर में जितनी भी चीज़ें हम पता कर सकते हैं वो trigonometry में हम पढ़ते हैं। जैसे कि, अ, मान लो कि आपके पास एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है, उस राइट एंगल ट्रायंगल में हम उस ट्रायंगल का क्या-क्या मेजर्स फाइंड कर सकते हैं, क्या-क्या फाइंड कर सकते हैं उसमें। उसमें हम उसके साइड का लेंथ निकाल सकते हैं, उसके एंगल्स निकाल सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम trigonometry में पढ़ते हैं। तो trigonometry का मतलब है ट्रायंगल के अंदर जो उसके मेजर्स हैं, जो जिस चीज़, जिस भी चीज़ को हम उसको मेजर कर सकते हैं वो trigonometry के अंदर आता है। और trigonometry राइट एंगल ट्रायंगल में हमें पढ़ना है, class 10 तक में हमें राइट एंगल ट्रायंगल में ही पढ़ना है trigonometry. हम जितने भी trigonometry के फॉर्मूले यूज करेंगे या trigonometry के कॉन्सेप्ट्स यूज करेंगे वो सारे राइट एंगल ट्रायंगल में यूज करेंगे। राइट एंगल ट्रायंगल मतलब वो एक ट्रायंगल होगा जिसमें कोई एक एंगल उसका 90 डिग्री होगा। आप ऐसा देख सकते हैं, मैं यहाँ पे एक राइट एंगल ट्रायंगल बना रहा हूँ, पूरा राइट तो नहीं बना बट आप देख सकते हैं कि ये एंगल 90 डिग्री बना है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं कि trigonometry में हमें क्या-क्या पढ़ना है। अभी आगे बढ़ते हैं हम लोग। आप देख सकते हैं trigonometry हमारे सिलेबस में 5 पार्ट में डिवाइडेड है। Trigonometric ratios, trigonometric of some particular, trigonometric ratios of some particular angles, trigonometric ratios of complementary angles, trigonometric identities and at last heights and distances. तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि ये ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज क्या होते हैं और इसके कुछ क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे। तो what is trigonometric ratios, तो आप यहाँ पे ऊपर स्क्रीन पे आप देख सकते हैं trigonometric ratios relates sides of a right, right triangle to its angle. Trigonometric ratios relates sides of a right triangle to its angle. इसका मतलब ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में उसके साइड्स और उसके एंगल्स के बीच का रिलेशन है। आप ध्यान से सुनना इस बात को। Trigonometric ratios Relates sides of a right triangle to its angles. इसका मतलब ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल के साइड्स और उसके एंगल्स के बीच का रिलेशन बतलाता है। इन अदर वर्ड्स आप कह सकते हैं कि ये दो किसी, अ, किसी राइट एंगल ट्रायंगल के दो साइड्स का रेशियो और उसके किसी एक एंगल के बीच का रिलेशन है। ठीक है, I hope आपको ज़रूर समझ आया होगा। अब मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ। ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज हम कह सकते हैं कि किसी भी ट्रायंगल के दो साइड्स के रेशियो और उसके एंगल्स का बीच का रिलेशन है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज छह तरह के होते हैं और ये छह आपके सामने स्क्रीन पर हैं, आप देख सकते हैं। सबसे पहले sine theta, then cosine theta, tangent theta, cosecant theta, secant theta and cotangent theta. अब ये सारे, अ, साइन थीटा को हम, अ, साइन थीटा को ये यहाँ पे देख सकते हैं, ये ऐसे लिखते हैं साइन थीटा शॉर्ट में, कोसाइन थीटा को ऐसे लिखते हैं कॉस थीटा, टेंजेंट थीटा को हम लिखते हैं टेन थीटा, कॉसेकेंट थीटा को लिखते हैं cosec, cosec theta, secant theta को लिखते हैं सेक थीटा और कॉटेंजेंट थीटा को लिखते हैं कॉट थीटा। और इसके कुछ फॉर्मूलाज भी हैं, आप देख सकते हैं। साइन थीटा का फॉर्मूला है perpendicular by hypotenuse, cosine theta का भी ये आप देख सकते हैं फॉर्मूला बेस बाय हाइपोटेनस, और इसी तरह सबके फॉर्मूलाज हैं अलग-अलग, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अभी हम इन सब के फॉर्मूलाज को समझेंगे और इसके फॉर्मूला को कैसे याद करना है हम ये भी समझेंगे। आप, अ, यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज का जो डेफिनेशन बताया था कि डेफिनेशन ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज का ये है कि वो किसी भी दो साइड्स के बीच और उसके किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल के दो साइड्स का रेशियो और उसके एंगल्स का रिलेशन है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जितने भी आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये फॉर्मूला आप देख रहे हैं जितने भी साइन थीटा कोसाइन थीटा, इसमें क्या है, ये एंगल थीटा है उस राइट एंगल ट्रायंगल का और ये परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस, ये दो साइड्स का रेशियो है, परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस का रेशियो है और उसके एंगल्स के बीच का रिलेशन है। तो डेफिनेशन भी क्लियर करता है ये फॉर्मूलाज को। और आगे बढ़ते हैं हम अब। अब हमारे पास स्क्रीन पर है, आप देख सकते हैं सम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। आप देखो साइन थीटा को हमने ऐसे एक सेकंड में जूम कर देता हूँ, आपको क्लियर दिखेगा। ठीक है, आप देख सकते हैं अब स्क्रीन पे sine theta equals to perpendicular by hypotenuse, वहां पे जो फॉर्मूलाज लिखे हुए थे वही मैंने ऐसे यहाँ पे शॉर्ट में लिखा, लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ। अब एक चीज समझना जरूरी है, आप देख लो, अ, ये sine theta cos theta tan theta कॉसेक थीटा, सेक थीटा और कॉट थीटा। तो इसमें दो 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 आप कर सकते हैं, देख रहे हैं दो दो पेयरिंग कर, करा है मैंने यहाँ पर, आप देख सकते हैं साइन और कॉसेक थीटा को एक में रखा है, कॉस थीटा सेक थीटा को एक में रखा है और टेन थीटा कॉट थीटा को एक में रखा है। अब ये क्या है ये हम समझते हैं। देखो साइन थीटा का फॉर्मूला आप देख सकते हैं परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस, आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, और कॉसेक थीटा का फॉर्मूला आप अगर देखेंगे तो कॉसेक थीटा का फॉर्मूला है हाइपोटेनस बाय परपेंडिकुलर, इसका मतलब just opposite to sine theta. Sine theta का जो फॉर्मूला है उसके just opposite formula cosec theta है। तो हम डिस्कस कर रहे थे कि साइन साइन थीटा का फॉर्मूला है परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस और कॉसेक थीटा का फॉर्मूला है हाइपोटेनस बाय परपेंडिकुलर। तो आप यहाँ से देख सकते हैं फॉर्मूला से कि ये दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल्स हैं और ये दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल्स हैं, इसलिए इनके बीच में एक रिलेशन एस्टेब्लिश होता है, उसको हम बोलते हैं रेसिप्रोकल रिलेशन। आप यहाँ से देख सकते हो cosec theta equal to formula है वन बाई साइन थीटा, या साइन थीटा को वन बाई कॉसेक थीटा भी लिख सकते हैं। उसी तरह आप कॉस थीटा का फॉर्मूला देखोगे तो cos theta is base by hypotenuse और sec theta is hypotenuse by base. तो उसी तरह सेक थीटा भी कॉस थीटा का रेसिप्रोकल हो गया और कॉस थीटा भी सेक थीटा का रेसिप्रोकल हो गया। तो ये दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल है, आप यहाँ पे देख सकते हैं sec theta equal to one by cos theta, cos theta equal to one by sec theta. और उसी तरह टेन और कॉट भी एक दूसरे के रेसिप्रोकल्स हैं। तो हमने ये समझा कि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज छह तरह के होते हैं, sine theta, sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta, tan, cot theta. तो ये छह तरह के ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज हैं और इन छहों में तीन पेयर्स ऐसे बने हुए हैं जो एक दूसरे के रेसिप्रोकल्स हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की ओर। आप देख सकते हैं यहाँ पे sine theta equal to tan theta equal to sine theta by cos theta, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, आप इसको याद रखना। और मेक श्योर जब भी, भी आप वीडियो देख रहे हो तो आपके पास एक पेन और पेपर होना चाहिए ताकि आप इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और फार्मूलाज आप नोट्स कर सक नोट कर सकें। और जल्दी हम वीडियो के साथ डिस्क्रिप्शन में लिंक पीडीएफ्स के लिंक डाल देंगे, तो उसके बाद आपको फिर लिखने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस आप ध्यान से वीडियो को सुनोगे एंड तक, देन आपको पीडीएफ मिल जाएंगे, उस, उसके नोट्स मिल जाएंगे आपको। और आप दूसरा फॉर्मूला देख सकते हैं cot theta equal to cos theta by sine theta. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूला है और ये कुछ एक इक्वेशन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं sine square theta plus cos square theta equal to one, one plus tan square theta equal to sec square theta, one plus cot square theta equal to cosec square theta. तो ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूलाज हैं जिनको आप नोट कर लें।
अब एक बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन हम करने जा रहे हैं। ये डिस्कशन है, एक ट्रायंगल है मान लो आपके पास, ट्रायंगल ए बी सी, और अगर आपसे कोई कहे कि मान लो ये एंगल, ये सी वाला एंगल, ये वाला एंगल, आपसे कोई कहे कि ये सी वाला जो एंगल है, इस एंगल साइन सी का वैल्यू क्या होगा, साइन सी का वैल्यू क्या होगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो साइन सी का वैल्यू, साइन का फॉर्मूला क्या होता है, सबसे पहले हम ये सोचेंगे। तो साइन का फॉर्मूला होता है परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस। तो परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस, और हमें साइन सी के लिए वैल्यू निकालना है। तो सी के सामने जो साइड होगा, सी के जस्ट सामने जो साइड होगा उसको हम एज ए परपेंडिकुलर कंसिडर करेंगे। सी के जस्ट सामने जो भी साइन होगा, ये देख सकते हैं आप, जिस भी एंगल के बारे में पूछा हो उसका, अगर उसका परपेंडिकुलर आपको फाइंड करना है तो उसके सामने जो साइड होगा उसको हम एज अ परपेंडिकुलर कंसिडर करेंगे। तो इस केस में A B as a perpendicular है, आप देख सकते हैं, और A C as a hypotenuse है, ठीक है। अब अगर आपसे कोई कह दे कि आप साइन ए निकालो, साइन ए क्या होगा, साइन ए, तो हम जानते हैं साइन का फॉर्मूला तो ऑलवेज वही रहेगा, परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस। बस इस केस में है परपेंडिकुलर चेंज हो जाएगा, अलग अलग एंगल के लिए अलग अलग परपेंडिकुलर होते हैं। आप देख लो ए के लिए ये परपेंडिकुलर चेंज हो जाएगा क्योंकि इसके सामने वाला जो साइड है वो है बी सी, ये आप देख सकते हैं। तो बी सी क्या हो गया, ये आपका परपेंडिकुलर हो गया और ए सी आपका हाइपोटेनस हो गया। तो अलग अलग एंगल के लिए अलग अलग साइड है, तो जिस भी एंगल का हमको साइन, कॉस या टेन निकालना है, तो अगर उसमें परपेंडिकुलर का यूज है तो उस परपेंडिकुलर को हम स, आ, सामने वाले साइड को कंसिडर करेंगे कि वो एज अ परपेंडिकुलर है। तो I hope आपको ये समझ आया होगा। हम चलते हैं अब, एक क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर है, आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन। तो हमने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज की ऑलमोस्ट सारी बातें कवर कर ली हैं और अब हम कुछ न्यूमेरिकल, सॉरी न्यूमेरिकल्स मैंने कहा, मैं कहा कुछ क्वेश्चंस हम बनाएंगे, एक्सरसाइज के क्वेश्चंस हो, सॉल्व्ड एग्जांपल के क्वेश्चंस हो, तो उन क्वेश्चंस को बनाएंगे, उसके बाद हमारे कॉन्सेप्ट्स और भी ज़्यादा क्लियर होंगे। तो एक क्वेश्चन बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बहुत तरह से पूछा जा सकता है, आप क्वेश्चन में देख सकते हैं। ये क्वेश्चन लिखा हुआ है if tan A equal to root three, यहाँ पे देख सकते हैं tan A equal to root three, find other trigonometric ratios of angle A. Angle A का अलग ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज निकालना है, मतलब टेन की वैल्यू आपको दिया हुआ है, टेन का वैल्यू आपको दिया हुआ है और आपको अलग अलग sine, cos, cot, cosec, sec इन सब का वैल्यू फाइंड करना है। तो इस, इस, इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है, तो सबसे पहला जो सॉल्यूशन पार्ट में आप देख ले, देख सकते हैं यहाँ पे गिवन डेटा को आपको लिखना है tan A equal to root three, ये हमने लिख लिया यहाँ पे। उसके बाद हम जानते हैं कि टेन का फॉर्मूला क्या होता है। टेन का फॉर्मूला होता है perpendicular by perpendicular by base. आप देख सकते हैं मैंने एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाया है, ये ट्रायंगल ए बी सी है ना। ये ट्रायंगल देखो, ट्रायंगल बनाना जरूरी है इसलिए क्योंकि Trigonometry में राइट एंगल ट्रायंगल का ही यूज हम कर रहे हैं। तो ए बी सी एक राइट एंगल ट्रायंगल है और हमने मान लिया कि एंगल बी पे राइट एंगल है वो, ठीक है। और ए जो साइड है आपका, ये ए, आप देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रीन पे ये ये वाला ये वाला साइड आपको दिया हुआ है, टेन ए का वैल्यू दिया है, टेन ए का वैल्यू दिया हुआ है रूट थ्री, तो टेन ए इक्वल टू हम लिख सकते हैं रूट थ्री और नीचे कुछ नहीं है तो वन लिख सकते हैं, और equal to perpendicular by base. इसका मतलब परपेंडिकुलर और बेस का वैल्यू दिया हुआ है। परपेंडिकुलर क्या है बताओ, टेन ए के लिए परपेंडिकुलर क्या है आप बताओ, मैंने अभी एक कंसेप्ट बताया था। टेन ए के लिए परपेंडिकुलर क्या होगा, टेन ए के लिए परपेंडिकुलर वो साइड होगा जो, जो जस्ट उस एंगल के सामने होगा, ये परपेंडिकुलर होगा, BC as a perpendicular होगा। तो ये देख सकते हैं आप, मैंने बीसी लिखा है। उसके बाद बेस, बेस ये ए बी, ए बी है बेस, तो ये आपको देख सकते हैं बीसी का वैल्यू हमारे पास आ गया रूट थ्री और ए बी का वैल्यू आ गया वन। तो अब हम जब हमको बीसी का वैल्यू पता है, ए बी का वैल्यू पता है, तो हम पाइथागोरस थ्योरम यूज करके ए सी का वैल्यू निकाल सकते हैं। तो देख, देखो मैंने यही किया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये मैंने इसका ए सी का वैल्यू निकाला और ए सी का वैल्यू आया टू। ए सी का वैल्यू जब टू आ गया उसके बाद आपको कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो निकाल सकते हैं। तो अब हम, हमने क्या फाइंड करना है, find other trigonometric ratios of angle A. तो एक दिया हुआ है, टेन का सिर्फ वैल्यू दिया हुआ है आपको, अदर जो पांच बच गए हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो टोटल छह होते हैं, तो एक का वैल्यू आपको दिया हुआ है, जो बचे पांच हैं, यानी sine, cos, cot, cosec, sec, इन सब के वैल्यूज निकालने हैं। तो अब हम सबका फॉर्मूला हमें पता है, परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस, साइन का फॉर्मूला होता है, तो परपेंडिकुलर साइन ए के लिए परपेंडिकुलर क्या होगा बताओ, रूट थ्री, हाइपोटेनस क्या है टू, तो आ गया इसका, इसका साइन ए का वैल्यू आ गया रूट थ्री बाई टू। उसी तरह आप कॉस ए भी निकाल सकते हैं फार्मूला से। तो ये ऑलमोस्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन था और एक बेसिक क्वेश्चन था जिसको हर कोई समझ सकता है। आप ध्यान से इस वीडियो को देखेंगे तो ज़रूर समझ आएगा। और अब हम एक इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट और डिस्कस कर लेते हैं कि ये फार्मूला तो बहुत सारा है, आपको लग रहा होगा कैसे याद करना है, अ, कैसे याद करना है, कैसे क्या याद हो पाएगा नहीं हो पाएगा। तो आप देखो, मैं याद करने का, अ, कुछ ट्रिक्स बता देता हूँ आपको। ये ट्रिक्स हर कोई यूज़ करता है ऑलमोस्ट। एक सेकेंड में जूम कर लेता हूँ। ये ट्रिक्स कोई भी यूज़ करता है, आप इस ट्रिक्स को यूज़ कर सकते हैं और इसको हम कहते हैं निमोनिक्स। और जो मैं निमोनिक्स बताने जा रहा हूँ आपको बस उसको याद करना है। देखो, हाउ टू रिमेंबर फार्मूला, यहाँ पे आप देख सकते हैं how to remember formula. तो आप देख सकते हैं मैंने लिखा है पहले ये perpendicular hypotenuse base hypotenuse perpendicular base और साइन कॉस टेन। तो इसको कैसे याद करना है मैं ये बताता हूँ आपको। आपको इसको ऐसे याद करना है, पंडित बद्री प्रसाद हरी हरी बोल सोना चांदी तोल। ठीक है, आपको इसी तरह याद करना है। थोड़ा फनी लग रहा होगा आपको, but you can remember by this way.
पंडित बद्री प्रसाद हरी हरी बोल सोना चांदी तोल। तो these are some mnemonics which you can use to remember trigonometric formula. आप इसको याद कर सकते हैं। देखो आप, पंडित बद्री प्रसाद हरी हरी बोल सोना चांदी तोल, ठीक है। आप इस तरह से याद करेंगे तो आपको ज़रूर याद हो जाएगा। और अगर आपको बस इन तीनों को याद करने की ज़रूरत है, आप इन तीनों को याद करोगे तो आपको sine theta equal to perpendicular by hypotenuse होता है, ये फॉर्मूला अगर पता चल जाएगा तो कॉसेक थीटा उसका रेसिप्रोकल है तो आप उसको लिख सकते हो। Cos theta equal to base by hypotenuse अगर आपको पता चल जाएगा तो आप सेक थीटा लिख सकते हो हाइपोटेनस बाय बेस। और tan theta equal to perpendicular by base आपको अगर पता चल जाता है तो आप लिख सकते हो cot theta equal to base by perpendicular. तो ये सब कुछ निमोनिक्स थे, पंडित बद्री प्रसाद हरी हरी बोल सोना चांदी तोल, that you can use to remember all the trigonometric ratios formula. Thank you in this video.